हेलो गाईज वेलकम बैक तो एनदर दाउट क्लियरिंग वीडियो और यूट्यूब चैनल तो आज के इस दाउट क्लियरिंग वीडियो हम देखने जा रहे हैं जे इमें इसका इस बहुत प्यारो से प्वेशन जो कि यह चाप्टर हाइट अंड इसल्क से तो देखते हम जे क्या पोल रहा है दो वर्टिकल कोल ओफ हाइट 20 मीटर अंड 80 मीटर स्टैंग अपार्ट ऑन अ होरिजॉंटल प्लेन इस अब हमको इसमें चार अप्शन गिवेन है एए उप्शन एट्वेल बी ऑप्शन है 15 सी ऑप्शन है 16 और दी ऑप्शन है 18 तो इसका करेक्ट ऑप्श और इस जैसे और पर्शन को कैसे सौन करता है यह देखने की लिए अगर आप को वाय चैनल को सब्स्ट्राइब करना नहों बूले अल्लाइक बटन को भी ठोक देना तो देखते ऊसक्रेशन को कैसे व्ल्पशन में क्या गिवन था सिप्शन में दो पोल्स गिविक्त एक जो फोट है वो दूसरे पोल के हैट से कनेक्टेड है और दूसरे पोल का फोट है वो दूसरे पोल के हैट से कनेक्टेड है मतलब इसका फोट इसके हैट से कनेक्टेड है और इसका फोट इसके हैट से कनेक्टेड है उसने बोला कि जो पॉइंट अफ इंटरसेक्शन है ये इ इसको कैसे फाइंड करता है इस वाले पार्ट को हम X माल दे एकस बन कर दो और इस वाले बाट को हम X21 अब हम इस ट्राइंगल को नाम दे देते हैं इसको देते हैं A, M, C, D इस पॉइंट को E और O कर देते हैं तो हम क्या सकता हैं ट्राइंगल A, E, O that is A, E, O is similar to triangle A, B, C ये छोटा वाले triangle इस बड़े वाले triangle के similar है similarity of triangle के हिसाब से ये छोटा वाले triangle इस बड़े वाले triangle के similar है तो क्या होगा H upon X1 will be equal to 80 upon X1 plus X2 इस बड़े triangle की perpendicular upon base will be equal to इस बड़े triangle की perpendicular upon base अब ऐसे ही हम इस triangle पर करेंगे इन दो triangle करते हैं तो करते हैं तो H upon X2 will be equal to 20 upon X1 plus X3 इसको equation 1 कर दो इसको equation 2 कर दो सो हम अम नेक सकते है 5 equation 1 and 2 equation 1 2 का हम जब सॉल करते हैं अब आपस value क्या रही है X2 upon X1 is equal to 4 आ रहा है यह आम रिख सकते है X2 is equal to 4 X1 तब आप में इस X2 की value इन दोनों में से किसी भी एक equation में बड़े करते हैं चलो equation में बड़े करते हैं तो H upon X1 is equal to 80 upon X1 plus X2 की value क्या होगी 4 X1 putting X2 hill equation इसको further solve करके अमर परस क्या मनिवाएगी तेक्य।